सो हेलो बच्चों, तो आज हम लेकर आए हैं क्लास 4 कोपल का 6 चैप्टर, जिसका नाम है ser ko sava ser। Ser ko sava ser का मतलब होता है एक से बढ़कर एक, जो कि एक कहानी है। तो हम बिना समय गवाए हुए इस कहानी को जो है पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एक गांव में तीन भाई रहते थे। गप हाँकने में उनका जवाब नहीं था। इस काम में तीनों भाई अपने को सबका गुरु समझते थे। मतलब कि एक गांव था, ठीक है, उसमें तीन भाई रहते थे। गप हाँकने में तो उनका कोई जवाब नहीं था और इसमें जो है वो खुद को गुरु समझते थे। एक बार तीनों भाई जो है यात्रा पर निकले, ठीक है। रास्ते में वे एक सराय, सराय का मतलब होता है यात्रियों को ठहरने वाला स्थान, उसी सराय में एक राजकुमार भी आ ठहरा। उसने कीमती वस्त्र तथा बहुमूल्य आभूषण पहन रखे थे। अब राजकुमार है तो कीमती वस्त्र और बहुमूल्य आभूषण तो पहने रहेगा ही। भाइयों ने राजकुमार को अपने जाल में फंसाकर उसके वस्त्र आभूषण हथियाने की योजना बनाई। मतलब कि इतना कीमती सामान देखकर उनके भाइयों के जो है मन में लालच आ गया, ठीक है, और उसे हथियाने के लिए उनका भाई जो है योजना बनाता है कि किसी तरह से कीमती वस्त्र आभूषण जो है ले लें। उनमें से एक भाई राजकुमार से बोला, महाशय, समय काटने के लिए कुछ खेल पहेली हो जाए तो कैसा रहेगा। राजकुमार राजी हो गया। दूसरे भाई ने सुझाया, ऐसा करते हैं कि हम बारी बारी से गप्पे हाँकते हैं। किसी की गप पर दूसरा कोई विश्वास न करे तो विश्वास न करने वाला हार मान जाए, उसे गप हाँकने वाले की गुलामी करनी पड़ेगी। ऐसा कौन बोलता है? वो जो तीनों भाई में से जो है दूसरा भाई बोलता है, ठीक है, ये शर्त रखता है। राजकुमार यह शर्त भी मान गया, ठीक है। गपोड़ी बहुत खुश हुए। गपोड़ी कौन थे? वो गांव के वो तीन लोग थे। उन्हें पूरा विश्वास था कि वो ऐसी बेतुकी गप्पा मारेंगे कि राजकुमार को विश्वास न करने पर मजबूर करेंगे। उसके मुंह से यह कैसे हो सकता है निकलवा कर रहेंगे। ये कौन सोच रहा है? वो गपखोर तीनों भाई, ठीक है। उन्होंने सराय के मालिक को, सराय यहाँ पर फिर किसके लिए है? यात्रियों को ठहरने वाले स्थान, यात्रियों को ठहरने वाले स्थान में जो मालिक होते हैं उन्हें पंच बनाने के लिए मना लिया, ठीक है।
मुकाबला शुरू हुआ। पहले भाई ने गप्पा मारी, मतलब कि पहले भाई जो है गप्पा मारना जो है अब स्टार्ट करता है। बचपन में हम लुक्का छिपी खेल रहे थे। मैं छिपने के लिए एक तार के पेड़ पर चढ़ गया। ये कौन बोलता है? पहला गप्पा खोर बोलता है कि हम जो है लुक्का छिपी खेल रहे थे बचपन में और छिपने के लिए एक तार के पेड़ पर चढ़ गए। वह तार का पेड़ कम से कम सौ मील ऊंचा था। मैं दौड़कर उसकी चोटी के पत्तों के बीच छिप कर बैठ गया। मुझे वही नींद आ गई। जब आँख खुली तो देखा कि पेड़ इस बीच पचास मील और उगा। ऐसा कभी हो सकता है कि हम लुक्का छिपी खेलते खेलते किसी तार के पेड़ पर, वो भी सौ मील ऊंचा पेड़ पर दौड़कर चढ़ जाएंगे और पत्ते के बीच छुप कर बैठ जाएंगे। ये तो गलत बात है ना। तभी उनकी आंख लग जाती है। ये कौन बोलता है? गप्पा खोर बोलता है। और वो गप्पा खोर कौन थे? वो तीनों भाई थे। और वो जो बोलता है कि हमें वहीं पर नींद आ गई और जब हम नींद खुलती है तब देखते हैं कि पेड़ जो है पचास मील और ऊंचा उग गया है। अब जो है नीचे उतरने की हिम्मत नहीं हुई। ये कौन बोलता है? गप्पा खोर में से पहला भाई। मैं सोच ही रहा था कि पास से एक बादल का टुकड़ा गुजरा, मैं उसी में घुस गया। जब उस बादल से पानी बरसने लगा तब जाकर मैं पानी की धार को रस्सी की तरह पकड़कर नीचे उतरा। मतलब कि वो बोल रहा है कि इतना ऊंचा पेड़ हो गया कि हमें उतरने की जो है हिम्मत नहीं हुई और हम सोच ही रहे थे कि बादल का टुकड़ा मेरे बगल से जो है गुजर रहा था, मैं उसी में घुस गया। बादल से पानी बरसने लगा तब मैं जाकर पानी की धार को रस्सी की तरह पकड़कर नीचे उतरा। इस पर जो है राजकुमार केवल जो है मुस्कुराया। ठीक है, पहला भाई जो है निराश हो गया। उसे पूरा यकीन था कि राजकुमार विश्वास नहीं करेगा। दूसरा गपोरी भाई बोला, एक बार मेरी गेंद एक झाड़ी में जा गिरी। मतलब कि दूसरा जो गपखोर बोलता है कि एक बार मेरी गेंद जो है झाड़ी में जा गिरी। ठीक है, मैं अपनी गेंद ढूंढने झाड़ियों में घुसा, लेकिन मुझे अपनी गेंद कहीं नज़र नहीं आई। एक चूहे का बिल मुझे दिखा, मैं उसके भीतर चला गया तो क्या देखता हूँ कि वहाँ सैकड़ों हाथी बंधे पड़े हैं। उस बिल में रहने वाला चूहा हाथी चोर था।
मतलब कि वो बोलता है कि एक बार मेरी गेंद जो है झाड़ी में जा गिरी। मैं अपनी गेंद ढूंढते हुए उस झाड़ी में तो गई, लेकिन वहाँ पर हमें गेंद जो है नहीं मिली। ठीक है, पर एक चूहे का बिल जो है मुझे दिखा। मैं उसके भीतर चला गया तो देखता हूँ कि वहाँ सैकड़ों हाथी बांधे हुए हैं। अब चूहा के बिल में आदमी क्या कब से जाने लगा? ये तो गलत है ना। उस बिल में रहने वाला चूहा हाथी चोर था। अब ऐसा कैसे हो सकता है? अब चूहा जो है, मत चूहा नहीं, यहाँ पर जो है चूहा हाथी को कैसे चोरी कर सकता है? मैं उन हाथियों को मुक्त कराने का फैसला कर लिया और तो कोई तरीका नहीं था सिवा हाथियों को पकड़कर अपनी जेब में भरने के। अब जो है वो सोचता है, बोल रहा है कि अब कोई रास्ता नहीं रहा हमें हाथियों को बचाने के लिए सिवाय हाथी को पकड़कर अपनी जेब में रखने के लिए। अब हाथी उतना बड़ा आदमी की जेब में कैसे आ जाएगा? सारे हाथी जेब में आ गए तो मैं बाहर की ओर भागा। तभी हाथी चोर चूहे ने मुझे देख लिया। वह तलवार लेकर मेरे पीछे आया। बिल से बाहर आकर चूहे से बचने के लिए उछलकर एक टिड्डे की पीठ पर सवार हो गया। ये कौन बोलता है? गपखोर का दूसरा भाई। ठीक है, और उसे एक चाबुक मारी। टिड्डे ने आठ दस लंबी छलांगें मारी और चूहा हाथ मलता रह गया। ठीक है, राजकुमार ने सहमति के लिए, मतलब बस दिलासा के लिए सिर हिलाया। हाँ, मैंने भी तुम्हें टिड्डे पर जाते देखा था। ये कौन बोलता है? राजकुमार बोलता है। दूसरा भाई भी असफल हो गया। अब बारी तीसरे भाई की थी। वह बोला, एक बार मैं नदी किनारे घूमने गया। वहाँ सारे मछुआरे इकट्ठे होकर रो रहे थे। मैंने कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि नदी में एक भी मछली नहीं रही, वे भूखे मर रहे हैं। मैं इसका कारण जानने नदी में उतरा। मतलब कि उसका तीसरा भाई जो है बोलता है कि एक बार जो है हम नदी के किनारे गए, ठीक है, और वहाँ पर मछुआरे जो है इकट्ठा होकर रो रहे थे। मैंने कारण पूछा किससे? मछुआरे से। तो उन्होंने बताया कि नदी में एक भी मछली नहीं रही, वो भूखे मर रहे हैं। और उसका कारण जानने के लिए जो है वो पानी में उतर गया। ठीक है, जब वो पानी में जाता है तो वो देखता है कि एक व्हेल सारी मछलियों को खा रही है। उसे देखकर मुझे इतना गुस्सा आया कि मेरे गुस्से की पानी, उसके गुस्से की गर्मी से नदी का पानी गर्म होने लगा। पानी गर्म होने से एक से व्हेल छटपटाने लगी। मतलब कि वो बोलता है कि उस पानी में जब हमने व्हेल को देखा और वो मछलियों को खा रहा था, तब मुझे इतना गुस्सा आया कि मेरे गुस्से की गर्मी से जो है उस नदी का पानी जो है गर्म होने लगा और पानी गर्म होने से व्हेल मछली जो है छटपटाने लगी। ठीक है, और पानी से ऊपर आकर हवा में उड़ गई। उसके उड़ने से पहले ही मैंने उसकी पूंछ पकड़ ली। हम दोनों हवा में उड़ने लगे। हम दोनों यहाँ पर एक गप्पाखोर का तीसरा भाई और वो जो है व्हेल मछली। व्हेल ने पूंछ झटका कर मुझे गिराने की कोशिश की, पर मैंने पूंछ नहीं छोड़ी। तभी मुझे एक बहुत बड़ी चट्टान हवा में तैरती नजर आई। मैंने अपने पैर उस पर टिकाए और पूंछ से पकड़कर व्हेल को घुमाकर समुद्र की ओर फेंक दिया। ठीक है, इस प्रकार मैंने उस व्हेल से मछुआरों को निजात दिलाई। इस पर राजकुमार जो है ताली बजाई। ठीक है, और बोलते हैं कि तुमने बहुत बहादुरी का काम किया। ठीक है, तीनों भाई असफल हो गए थे, उनके मुंह जो है उतर गए। पंच ने कहा, राजकुमार अब तुम अपनी गप सुनाओ। ठीक है, राजकुमार ने कहा, ठीक है, अब मेरी कहानी सुनो। मैं एक देश का राजकुमार हूँ। मेरे पास तीन गुलाम हैं। एक दिन वे तीनों मुझे धोखा देकर भाग निकले। ये कौन बोलता है? राजकुमार बोलता है अपनी कहानी में कि मैं एक देश का राजकुमार हूँ, मेरे पास तीन गुलाम हैं। एक दिन वो तीनों मुझे धोखा देकर भाग निकले। तब से मैं घूम घूम कर उन्हें तलाश करता फिर रहा हूँ। आज फिर वे मुझे मिल गए। एक भाई ने पूछा, कौन है वे? राजकुमार मुस्कुराया, तुम तीनों ही तो वे गुलाम हो। अब तीनों भाई फंस गए। अगर राजकुमार की बात नहीं मानते तो शर्त हार जाते और राजकुमार के गुलाम बन जाते। अगर राजकुमार की गप स्वीकार करते तो गुलाम हैं ही। पंच ने निर्णय दिया। पंच कौन था? उस सराय का मालिक था। ठीक है, तो अब वो जो है निर्णय दिया कि तीनों भाई हार गए और वे अब राजकुमार के गुलाम होंगे। वे बहुत सी पिटाए, राजकुमार से माफ़ी मांगने लगे। अंत में राजकुमार ने कहा, मैं तुम्हें एक शर्त पर मुक्त करता हूँ, वह यह कि आगे से उलूल जलूल बातें बनाकर गांव वालों को न ठगना। गपोड़ी भाइयों को वचन देना पड़ा। तो आज के लिए बस यहीं तक।